ये इस वक्त की बड़ी ख़वर आपको बता रहे हैं और तस्वीरों की जरिये भी आप साफ तोर पर देख सकते हैं कि सरवच ठप होने की वज़े से हवाई सेवाई पूरी तरीके से यहां प्रभावित होती हुई दिखाई दी हैं कोलकाता से जनकारी मिल रही है कि 11 उड़ाने यहां से रद्ध कर दी गई हैं और 39 उड़ाने जो हैं वो विलंब उसमें देखा जा रहा है इसी माइक्रोसॉफ्ट के सरवच ठप होने की वज़े से बैंकिक सर्विस से लेकर के एटेम तक सब कुछ बंद हो गया है जो लोग माइक्रोसॉफ्ट यूज करते हैं उनकी विंडो ब्लू हो गई है तीन तस्वीरें आपको दिखा देते हैं जहां हाथ से लिखा हुआ बोर्डिंग पास इंडिकों के द्वारा दिया जा रहा है और इसी के साथ आपको बता दे कि यात्री परशान है तो कई ऐसे निउस चैनल से जिनका पूरी तरीके से टेलिकास्ट भी ठप हो गया है अमेरिका वे मेट्रो सेवा बाधित हो गई है कई ऐसी एरलाइन जिन्होंने अपने उडानों को ठप कर दिया है अपने हवाई जाजों को जमीन पर उतार दिया है क्योंकि अभी तक ये पता नहीं चल पाया है कि आखेका किस वज़े से माइक्रोसोफ का सरवर ठप हुआ है इसी के साथ एक बड़ी मीटिंग माइक्रोसो को दिया जा रहा है ताकि यात्री जो हवाई जास से अपनी उडाने भर रहे थे उनकी उडाने किसी तरीके से बाधित ना हो माइक्रोसोफ का सरवर किस वज़े से ठप हुआ है इसे लेकर करके मीटिंग बुलाई गई है लेकिन अमेरिका में सबसे साधर इसका सर देखने क को मिल रहा है जहां मैट्रो सेवा पूरी तरीके से बाधित हो गई है तीन ऐसी एरलाइन कंपनी है जिन्होंने अपनी साथ तमाम जो हवाई सेवा है उनने पूरी तरीके से बंद कर दिया है और इसी के साथ बड़ी मीटिंग बुलाई गई है हाला कि अश्वी वैशनों ज इससे सॉल्व करनी की कोशिस की जा रही है कि आखिरकार ऐसा हुआ क्या जिसके वैसे माइक्रोसॉफ्ट पूरी तरीके से यहाँ पर ठप हो गया है तो यह तस्वीर हम आपको दिखा रहे हैं कि आखिरकार हुआ क्या चार तस्वीर आपके सामने हैं कि किस तरीके से माइक् इलम्हीत जाया पर चासित नहीं पर चाहिएवित। आपके पास आएंगे लेकिन सीधे दिखाते हैं आपको तस्वीर अमेरिका की जहाँ पर, इस तरीके से यह जो देख रहे हैं आप, यहाँ पर जो विमान है वो खड़े हो गए है अपनी जगर पे, उड़ने ही पा रहे हैं, क्योंकि जो हवाई सेवा है वो ठप हो गई है, सर सर्वर और सर्वर में खराबी है, दुनिया में खलबली है, चाहे सेवाए विमान की हो, चाहे सेवाए बैंकिंग सेक्टर की हो या फिर टेली कॉम की हो या फिर टेली विजिन की हो सब को यहाँ पर दिक्कते आ रही है हाला कि शुरुबात में पहले बात SEI की दिक्कत सर्वर में आ रही है इसके बात जो उडाने है वो यहाँ पर आगे नहीं बढ़ पारी है अमेरिका से लाइब तस्वीरें दिखा रहे हैं आपको हम जहाँ पर विमान जो है ग्राउन पर है उडान नहीं पा रहे है दिक्कतों को यहाँ पर दिक्कते यहाँ पर उनके सामने आ रही है उडान भरने के लिए बिल्कुल लिनामिका जैसा बता रही थी और वो तस्वीर हम दिखाने की कोशिश करेंगे आप यहाँ पर देख सकते हैंगे अमेरिका से लाइव एक्स्क्लोसिफ तस्वीर सामने आ रही है जो हम आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर विमान थमे हुए है यानि कि जो हम कहा रहे हैं यानि कि यात्रियों को भी समस्याओं का सामना लगातार करना पड़ रहा है और कई ऐसे देश हैं जहां पर भारत समेथ ऐसी ही समस्या का सामना करना पड़ा है माइक्रो सॉफ्ट का सरवर ठप होने की बज़ा से इसी के साथ आपको बता दे जैसा हम आपको बता रहें कि दुनिया भर में इसका असर पड़ रहा है ब्रेटन पर असर है अमेरिका पर भी इसका खासा असर पड़ा जिसकी एक तस्वीर अभी आपने देखी रेल्वे ऐलाइन्स इंशॉरंस नौसो ग्यारा इमेजन्स हैं जो सेवाएं हैं वो पूरी तरीके से ठप होई है इसी के साथ आई-टी, मीडिया, बैंकिंग, मैनेफेक्टरिंग सेवाएं पूरी तरीके से सरवर ठप होने की वज़़े से इस समय रफ्तार उनकी रुख गई है एलाइन्स की बात करें, आई-टी की बात करें, मैनेफेक्टरिंग सेवाएं पर असर ये भारत की बात हम कर रहे है क्या हमारे देश में कौन-कौन से सेक्टर में इसकी वज़़ से असर पड़ता हुआ दिखाई दिया है सबसे बड़ी बात, एलाइन्स आप देख रहे हैं, आई-टी सेक्टर है, मैनेफेक्टरिंग सेमाओं पर इसका सीधा-सीधा असर पड़ता हुआ दिखाई दे रहा है तो सबसे बड़ा साइबर संकट इसी वज़़ से इसे कहा जा रहा है और हमारे तमाम सायोगी इस वक्त ग्राउंट पर मौजूद हैं, रागवेंद्र हैं, लोमस हैं और सत्विजय हमारे साथ में जुड़े हुए हैं लोमस का रुक कर लेते हैं, लोमस एरपोर्ट पर ही है, जो तस्वीर हमें बैक्राउंड में दिख रहे हैं अब देख सकते हैं, इंद्रा गांधी एरपोर्ट पर अभी हम मौजूद हैं, और यहां पर जो डीजी यातरा बंद हो चुका थो वो पूरी तरीके से फिर से चालू हो चुकी है और जो मैन्वली टिकेटिक टिक्टिंग का सिस्टम था उसकी रफटार यहां पे बढ़ाई गई है और जो लोग बोर्डिंग पास को लेकما करके परिशान हो एक ते उसकी रफटार अब यहां पर लगाता ही जा रहे और जो तमाम मंत्री largest आधिकारियों के संपर्क में बताए जा रहे हैं वो लगाता रही वो कहते हैं नजर आ रहे हैं कि जो इस्तिती है वो समान करने की कोशिश की जा रही है लेकिन कुछ एक यात्री भी ऐसे हैं जो काफी परिशान है वो आईजी आई एरपोर्ट पे वो मौझूद है उनकी फ्लाइट कैंसिल हो गई है य यहां कि पताए चला कि कुछ माइक्रोसॉफट आउटेच हो गया है यहां करके मालूम चला की माइक्रोसॉफट का सर्वर डाउन हो गया यह वेंडिंग मसीन है तौह तमाम ऐसे ही यात्री है लो मस जिने कुछ पता नहीं है क्योंकि जो उनकी फ्लाइट ही वो कैंसल कर दी अगर आज़ानी भोपाल की बात करें तो बहुत जादा आसर यहां पर देखने को नहीं मिला है आला कि कुछ दिर पहले हमने कुछ यात्रियों से बात की ती जो की इंडिको फ्लाइट से भोपाल से उनको जाना था उन्हें परिसानियों का सामना करना पड़ा था क्योंकि ऑन की है अभी और टिकेट बनाने के लिए मेरे मोबाइल में आईडी प्रोफ है आधार कार्ड और उसको वे एक्सेप्ट नहीं कर रहे हैं ना मेरे को मैं अंदर जा सकती ना बेटी जा सकती और ऐसे परेशान होती हुए तो यूएस जाना था हाँ तो वो अंदर है अभी तक